नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel techno banking में। दोस्तों आज की वीडियो में हम आप लोग को बताने वाले हैं कि अगर आप लोग state bank of india के कस्टमर है तो एमएमआईडी के थ्रू पैसे कैसे आप लोग को ट्रांसफ़र करना है। दोस्तों अगर आप लोग एमएमआईडी के थ्रू पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हो तो आप लोग को आईएफएससी कोड फिलअप करने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ती। सिर्फ आप लोग को अपना मोबाइल नंबर, यानी कि जिसको आप लोग को पैसे भेजना है बेनिफिशरी का मोबाइल नंबर और M M I M M I D number fill up करना और आप बड़े ईजिली पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो आइए दोस्तों, बिना समय को वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जिन लोगों को mmid number के बारे में नहीं पता उन लोगों के लिए मैं थोड़ा सा इंट्रोड्यूस कर दूं। तो mmid number एक सेवन डिजिट का कोड होता है जिसके थ्रू आप लोग आईएमपीएस कर सकते हो, यानी कि फंड ट्रांसफ़र कर सकते हो मोबाइल नंबर और एमएमआईडी के थ्रू। तो सबसे पहले आप लोग को योनो एप्लीकेशन में लॉगिन कर जाना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आप लोग को ऑप्शन मिल जाता है योनो पे का, तो इसी पे आप लोग को क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग योनो पे के ऑप्शन पे क्लिक करते हो, यहाँ पे आप लोग को पहला ऑप्शन मिल जाता है क्विक ट्रांसफ़र का, इस पे आप लोग को क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग क्विक ऑप्शन क्विक ट्रांसफ़र पे क्लिक करते हो आपके सामने न्यू इंटरफेस आएगा और यहाँ पे आप लोग को तीन ऑप्शन मिलते हैं। पहला ऑप्शन है एसबीआई अदर बैंक और तीसरा ऑप्शन आपको मिल जाता है बेनिफिशरी मोबाइल नंबर, यानी कि mmid number के थ्रू आप लोग पैसे भेज सकते हो। तो इसी पे आप लोग को क्लिक कर देना। तो एक चीज़ आप लोग जरूर ख्याल रखिएगा कि अगर आप लोग एमएमआईडी के थ्रू पैसे ट्रांसफर कर रहे हो तो आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए, आपका भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए बैंक के साथ, या इसके साथ ही बेनिफिशरी का भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए, तभी एमएमआईडी के थ्रू पैसे आप लोग सेंड कर पाओगे। तो इस पेज पे आने के बाद सबसे पहले आप लोग को बेनिफिशरी डिटेल्स फिलअप कर देनी है। यहाँ पे सबसे पहले बेनिफिशरी का नेम फिलअप करोगे, इसके बाद यहाँ पे MMID number fill up कर लेना है। MMID number आप लोग बेनिफिशरी से पूछ लोगे। इसके बाद बेनिफिशरी का यहाँ पे मोबाइल नंबर फिलअप करना है। इसके बाद अगर आप लोग टेस्ट अमाउंट के रूप में वन रुपीज़ सेंड करना चाहते हो तो वो आप लोग देख सकते हो, ये ऑप्शन है, इसको आप लोग खाली भी छोड़ सकते हो। इसके बाद यहाँ पे आप लोग को अमाउंट फिलअप करना है, देन यहाँ पे आप लोग को रिमार्क कोई दे सकते हो। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। चलिए सारी इन्फॉर्मेशन फिलअप करने के बाद मैं आपको नेक्स्ट प्रोसेस बताता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बेनिफिशरी के रिगार्डिंग मैंने सारा इन्फॉर्मेशन फिलअप कर दिया है, जैसे कि name, MMID number, mobile number, amount और रिमार्क भी यहाँ पे दे दिया है। इसी तरीके से आप लोग भी सारा इन्फॉर्मेशन फिलअप करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। जैसे आप लोग नेक्स्ट करते हो यहाँ पे आप लोग को रिव्यू करने के लिए बोला जाएगा, तो आप लोग इस पेज पे पूरा रीड कर लेना। आप लोगों ने अगर कोई इन्फॉर्मेशन गलत फिलअप किया है तो यहाँ पे बैक बटन आपको दिया गया है, यहाँ से आप लोग बैक चले जाना। बट अगर आप लोग अगर अगर आप लोग को लगता है कि आप लोगों ने सब कुछ सही इन्फॉर्मेशन फिलअप किया तो यहाँ पे आप लोग को नेक्स्ट कर देना। तो पूरा एक बार रीड करके आप लोग नेक्स्ट कर देंगे। तो यहाँ पे नेक्स्ट करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा, ओटीपी को यहाँ पे आप लोग फिलअप कर लेना। अगर ओटीपी ना आए तो यहाँ पे रिसेंट ओटीपी पे क्लिक करके आप लोग ओटीपी फिर से मंगा सकते हो। चलिए मेरा ओटीपी आ चुका है, मैं इसको फिलअप करके आपको नेक्स्ट प्रोसेस बताता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने ओटीपी फिलअप कर दिया, अब मैं इसको सबमिट कर देता हूँ।
तो जैसे आप लोग सबमिट करोगे आपका ट्रांसफ़र हो जाएगा, यानी कि पैसे सक्सेसफुल हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप देखते हो सक्सेसफुल का मैसेज आ चुका है और इसके साथ यहाँ पे लिखा भी गया you have successfully paid Umesh Kumar Gupta, यानी कि आपने बेनिफिशियरी को इतना ट्रांसफ़र कर दिया है। तो इस तरीके से आप लोग बड़े आसानी से एमएमआईडी के थ्रू पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। आप लोग को आईएफएससी कोड पता करने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस आप लोग को बेनिफिशियरी का रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पता करना है, इसका साथ ही mmid number पूछ लेना है। इन दो चीज़ों के साथ ही आप लोग बड़े आसानी से किसी को भी फंड ट्रांसफ़र कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आप लोग को हमारे द्वारा दी गई जानकारी जरूर पसंद। दोस्तों, अगर आप लोग डिटेल में जानना चाहते हो कि mmid number kya hota hai, तो इस, अगर आप लोग बोलोगे तो इसके बारे में एक डिटेल में वीडियो बना दूंगा। इसके साथ ही अगर आप लोग को एक चीज़ और मैं बता दूं, अगर आप लोग देखना चाहते हो कि एसबीआई का mmid number कैसे पता करें, तो इसके बारे में मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है, तो उस वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या फिर चैनल पर चेकआउट करके आप लोग वीडियो देख सकते हो। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आप लोग को हमारे द्वारा दी गई जानकारी जरूर पसंद आए। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लोग लाइक और शेयर जरूर कर देना। इसके साथ ही अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, ताकि हमारे आने वाले नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहे। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।